अस्सलाम वालेकुम मेरे प्यारे दोस्तों, कैसे हो आप सब। कहीं से भी मेरी वीडियो देख रहे हो, अगर आपको पता है नियम कानून चेंज हुआ है सऊदी गवर्नमेंट की तरफ से 22 अगस्त से PCC वाला, तो दो तीन वीडियो मैंने बनाई है इस पर। लेकिन अभी इस वीडियो में मैं आपको क्या बताने वाला हूँ, थंबनेल पे आपने देखा होगा मैंने क्या लिखा है। तो यहाँ पे एक सवाल का बड़ा जवाब है कि जो लोग सऊदी में पहले से काम कर चुके हैं, जैसे मान लो कि मैं सऊदी में सात साल काम किया हूँ, पाँच साल काम किया हूँ, तीन साल काम किया हूँ और मैं सऊदी से एग्ज़िट आ गया इंडिया में, ठीक है, तो क्या नया वीज़ा के लिए मेरे को अभी नया वीज़ा लेकर के दोबारा सऊदी जाना है तो क्या PCC कराना होगा? तो इसी की जानकारी मैं आपको देने वाला हूँ प्रॉपर अच्छे से। तो वीडियो को शेयर कर दीजिएगा, क्योंकि जो भी भाई अभी रिटर्न आए हैं, अभी तक कोई भी नया आदमी जो रिटर्नर आया है नया अभी वीज़ा लेकर के नहीं गया है और उन तक ये इन्फॉर्मेशन भी नहीं होगी। सिर्फ और सिर्फ वर्कर लोगों के लिए आपको पता है नियम कानून बनाया जाता है, सारे काम वर्कर लोग करेंगे, सारे नियम कानून वर्कर लोग फॉलो करेंगे, सारा कुछ Indian पाकिस्तानी बांग्लादेशी फॉलो करेंगे। बाकी सऊदी लोगों को कोई काम करना हो तो बिंदास, कोई भी एक्सपीरियंस की ज़रूरत नहीं है, फटाफट आइए जॉब में लग जाइए, चार हज़ार पाँच हज़ार रियाल कमाइए। और हमें हज़ार रियाल कमाने के लिए दस जगह इंटरव्यू देना पड़ता है, परेशानी झेलनी पड़ती है, पता चला कंपनी अच्छा नहीं है, कफील अच्छा नहीं है, तो यही सब होता है यार। एग्री करते हो बात से तो कमेंट करना, और फेसबुक का आप वीडियो देख रहे हो तो प्लीज़ शेयर कीजिएगा, क्योंकि शेयर कर देंगे तो जो भाई रिटर्न आना चाह रहे हैं तो डर से भी अभी सबके दिमाग में आ गया कि यार अभी दोबारा जाएंगे, पता नहीं उसे रिटर्न कैसे आएंगे, नया वीज़ा लेकर के नहीं आएंगे। तो बहुत सारे लोगों के अंदर ये चल रहा है जी। बहुत सारे मैसेज मेरे को इंस्टाग्राम पर आए हैं, बहुत सारे मैसेज, बहुत सारे लोगों का मैंने रिप्लाई किया है, इमरजेंसी इमरजेंसी करके मैसेज आ रखा था बहुत सारे लोगों को। तो अभी जो नया वीज़ा मैं लगवाऊँगा, मान लीजिए, वैसे तो मैं तीन साल बैन है मेरे भाई, कफिल से बातचीत चल रही है, तो अभी मैं नया वीज़ा लगवाता हूँ या कोई भाई लगवाते हैं इस टाइम पे, तो उनको पहले PCC कराना होगा या नहीं कराना होगा। तो मैंने रात में थोड़ा सा खोजबीन किया, मालूमात हासिल की, तो अभी मैं आपको क्लियर करता हूँ कि क्या है पूरी बात। तो मैं रिकॉर्डिंग आपको सुनाता हूँ जिनसे मैंने पूछा है, हमारे ख़ास बहुत ही अजीज़, बहुत ही अजीज़, जी जी बहुत ही अजीज़, तो आए दिन सऊदी लोग जाते रहते हैं उनके थ्रू, तो पता है हर चीज़ मालूम होना चाहिए।
रिटर्नर है, एग्जिट लगा कर आया है, दोबारा सऊदी जाएगा नया वीज़ा पे, उसका ही PCC होगा या विदाउट PCC काम हो जाएगा? आपने भेजा अभी किसी को रिटर्नर को अभी हाल फिलहाल?
ये मैंने पूछा भाई से, तो भाई ने क्या जवाब दिया ये सुनिए।
वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जी जी, ये पूरे के लिए लागू है, चाहे वो नया हो या पुराना हो, सबके लिए लागू है ये। हमारा एक पुराना आदमी है, वो जाने वाला है, उसका भी PCC हुआ है।
कोई भी रिटर्नर हो या नया आदमी पहली बार सऊदी जा रहा हो, PCC लाजिम कर दिया गया है। और आगे सुनिए भाई ने क्या कहा,
ओहो, अब तो बड़ा मुसीबत हो गया है।
ये मेरा आवाज़ है।
आपको पता है अपॉइंटमेंट जो है PCC का जो अपॉइंटमेंट होता है।
जी जावेद भाई, बिल्कुल बहुत मुश्किल कर दिया है, बहुत मुश्किल।
तो बहुत मुश्किल हो गया है। अब पहले जो काम एक हफ्ते पंद्रह दिन दस दिन के अंदर हो जाता था, तो अब कोई भी ऑफिस वाला, कोई भी आदमी कितना भी कोशिश कर ले तो आपका तुरंत काम नहीं करा पाएगा बाहर देश का। अब इससे क्या होगा कि जितने भी एजेंट लोग हैं, अब वो लोग तो ऐसे ही परेशान थे कि जल्दी काम करा देंगे, जल्दी काम करा देंगे, लेकिन अब वो लोग भी जल्दी काम नहीं कर पा पाएंगे, क्योंकि अब PCC क्लियर होने के बाद ही सारा प्रोसेस होगा। चाहे नया आदमी हो चाहे आप रिटर्नर हो, आपको पुलिस वेरिफिकेशन सर्टिफिकेट देना ही होगा, तभी आपका वीज़ा स्टाम्प होगा। इसके अलावा आपके पास कोई चारा नहीं है। कोई भी आदमी आपको बोलता है कि हम आपका सेटिंग करा के भेज देते हैं, हम आपको ये करा के भेज देते हैं, तो ये आपका अपना रिस्क होगा। वो यहाँ से तो भेज तो देगा, आगे जाके एयरपोर्ट पे कोई मुसीबत आ जाए, आपका एक लाख डेढ़ लाख रुपये आपका बर्बाद हो जाए, तो आगे आप सोच सकते हो कि ये बहुत बड़ा सवाल मेरे पास पड़ा हुआ था। चार पांच लोगों ने नहीं, कम से कम हज़ार से भी ज़्यादा लोगों ने कमेंट, मैसेज, ईमेल, इंस्टाग्राम पर मैसेज, तो बहुत सारा यही सवाल था, भाई रिटर्न आना चाह रहा हूँ जावेद भाई, तो क्या अभी नया वीज़ा पे PCC लगेगा? भाई PCC का परेशानी, मैं बोला भाई अभी पूरा क्लियर है नहीं कोई इस टाइम पे भी बाईस अगस्त, अभी तो देखो आज तीस तारीख है, अभी तो बताओ आठ दिन ही हुआ है PCC लागू हुए, इस बीच में कोई गया नहीं है, तो मैं आपको कैसे क्लियर कर दूँ। इसीलिए मैं बोलता हूँ जब तक मैं सेटिस्फाइड नहीं हो जाऊँ किसी भी जानकारी से, तब तक मैं आपको नहीं बताऊँगा, ना मैं आपको बोलूँगा कि भाई ये ऐसा कर लो वैसे कर लो, हवा में बात नहीं करने आता। तो अब सोचो कितना हार्ड हो गया है। अब कोई भी आदमी को सऊदी जाने के लिए भाई दो से ढाई महीना तो हंड्रेड परसेंट लगना ही लगना है, क्योंकि एक से डेढ़ महीना दो महीना तो PCC निकालने में लगेगा, फिर वीज़ा स्टाम्प होगा, पचहत्तर तरीके की बातें बातें। अब आगे आप कमेंट करो, देखो अब ये लास्ट वीडियो है, इसके अलावा अब मैं कोई भी PCC पर वीडियो नहीं बनाने वाला हूँ। हाँ, PCC किसी का हो जाता है, अगर वो जाता है, कोई परेशानी वगैरह रास्ते में आती है, कुछ होता है, तो फिर मैं PCC पर वीडियो बनाऊंगा। ये लास्ट वीडियो थी, जानकारी के लिए आप लोगों को शेयर किया हूँ। तो इसका मतलब सऊदी अरब जाने के लिए नया आदमी, पुराना आदमी, रिटर्नर हो, चाहे दस साल का हो, चाहे बीस साल से आप सऊदी में काम करते हो, तो आपको PCC कराना ही होगा। पहले सऊदी में का काम कराने के लिए लोग सबसे पहले गमका मेडिकल कराते थे, तो हो सकता है तो कफील या कंपनी या कहीं भी आप जाना चाहते हो तो एजेंट आपका पहले गमका कराएगा, गमका कराने का फटाफट PCC करा देगा। लक आपका अच्छा रहा, पुलिस से कोई कनेक्टिविटी रही, सेटिंग रहा, तो फटाफट आपका पुलिस वेरिफिकेशन हो जाएगा। आप नियर बाय पुलिस स्टेशन में जाके बातचीत करके सेटिंग करा के आप जल्दी जल्दी पुलिस वेरिफिकेशन करा सकते हो। हर चीज़ का मसला हल है, सऊदी नहीं है जो कानून के तहत चलोगे, इंडिया में तो पैसा है तो सब कुछ है, है कि नहीं? एग्री करते हो मेरे बात से? शेयर कर देना, लाइक कर देना, कमेंट कर देना, फेसबुक पेज पे देख लो वीडियो को शेयर कर देना। ये वीडियो शेयर जरूर करना, क्योंकि जो रिटर्नर हैं उन तक ये वीडियो पहुंचा दो। लिंक कॉपी करो वीडियो का, शेयर करो भाई। लो ले देखो, आप लोगों को PCC की ज़रूरत है, वीडियो शेयर कर दीजिए, ऑफिशियली ऑथेंटिकेस पूरा डॉक्यूमेंट के साथ मैं आपको बता रहा हूँ। वीडियो दो तीन वीडियो मैंने डॉक्यूमेंट बता ही दिया है और बाकी मैं आपको रिकॉर्डिंग सुना ही दिया है। जिन भाई का मैंने रिकॉर्डिंग सुनाया है ये हमारे बहुत ही ख़ास अजीज़, इन्होंने ही मेरे को सऊदी भेजा था, ठीक है। और ये इनके ही थ्रू मैं जिनको ही भेजता हूँ इनके ही थ्रू भेजता हूँ इंशाअल्लाह सऊदी के अंदर ख़ास करके। अल्लाह हाफिज़।